हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्चे आलू और साबूदाने के पापड़ की बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी। इसमें आप एक ही बार में दो अलग अलग फ्लेवर के टेस्टी पापड़ बनाकर तैयार कर लेंगे और इन्हें साल भर के लिए स्टोर भी कर पाएँगे। तो पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है एक बड़ी साइज़ का कच्चा आलू और साथ ही ले लिया है एक कटोरी छोटा वाला साबूदाना। मेजरिंग कप के हिसाब से देखें तो ये आधा कप साबूदाना है। आप पापड़ बनाने के लिए मीडियम साइज़ के साबूदाने भी ले सकते हैं। इन्हें हम अच्छे से धोकर दो कटोरी पानी में भिगो देंगे। आलू हमारा बड़ी साइज़ का है और इसे ग्रेट करने में दिक्कत ना हो, इसलिए मैंने इसे चार भागों में काट लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी, जिससे कि आलू का कलर चेंज ना हो। अब हम आलू को बहुत ही छोटे छेद वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। अदरक कद्दूकस करने के लिए हम जो छोटा ग्रेटर यूज़ करते हैं, उससे मैं ये आलू कद्दूकस करके ले रही हूँ, ताकि ये पानी में जल्दी से उबल कर सॉफ्ट हो जाए और पापड़ के घोल में अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। और इन आलू के लच्छों को अच्छे से मसल मसल कर दो से तीन बार पानी से धोकर इनका सारा स्टार्च निकाल लेंगे और अच्छे से साफ़ कर लेंगे, जिससे कि हमारे पापड़ सफ़ेद और हल्के बनकर तैयार हो। एक्स्ट्रा पानी को छलनी से ड्रेन कर लेंगे। और ये देखिए, आलू के लच्छे हमारे बनकर तैयार हैं। आप इस पानी को पौधों में डाल सकते हैं, ये उनके लिए एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का काम करेगा। और इधर साबूदाने भी हमारे थोड़े फूल गए हैं और इनमें थोड़ा पानी अभी बचा है, तो इसे हम रहने देंगे। अब आगे की प्रोसेस पर गैस पर रखेंगे एक नॉन स्टिक या मोटे तले वाली कढ़ाई और इसमें डालेंगे पानी। तो फ्रेंड्स, साबूदाने की क्वांटिटी के सात गुना पानी हमें इसमें चाहिए। तो पाँच कटोरी पानी अभी हम कढ़ाई में डालेंगे और दो कटोरी पानी में हमने साबूदानों को सोक किया था, तो टोटल सात कटोरी पानी इसमें जाएगा। पापड़ बनाते वक्त पानी की क्वांटिटी का सही माप ले लेने से पापड़ फटते नहीं हैं और बहुत ही अच्छे बनते हैं। पानी में उबाल आने लगा है तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे आलू के लच्छे। स्पैचुला से हिलाते हुए इन्हें पानी में अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर रखेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे हमारे सोक किए हुए साबूदाने और साथ ही इनमें जो पानी बचा है उसे भी कढ़ाई में डाल देंगे। हिलाते हुए साबूदानों को आलू के साथ मिक्स करेंगे। इस क्वांटिटी के हिसाब से इसमें हम नमक डालेंगे। पापड़ में नमक थोड़ा कम ही डाला जाता है क्योंकि सूखने के बाद ये तेज़ लगता है, तो आधा टेबल स्पून नमक इसमें मैं डाल रही हूँ और नमक को भी हिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 15 मिनट के लिए बीच-बीच में हिलाते हुए लो फ्लेम पर पकने देंगे।
इस दौरान हम पापड़ को टेस्टी सा फ्लेवर देने के लिए काट लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और साथ ही एक हरी मिर्च। ये कम तीखी वाली हरी मिर्च है। इन्हें हम चटनी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बहुत ही थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेंगे। देखिए, इस तरह की एक गाढ़ी सी चटनी बनाकर तैयार करेंगे। और इधर गैस पर हमारा बैटर भी पककर अच्छे से गाढ़ा हो गया है। तो इसमें से लगभग आधा मिश्रण एक बाउल में निकाल कर अलग रख लेंगे। हम दूसरा फ्लेवर ऐड करेंगे और इस बचे हुए मिश्रण में ये धनिया की चटनी डाल लेंगे। साबूदाने भी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और आलू भी अच्छे से मैश हो गए हैं। तो चटनी को इस घोल में अच्छे से हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे और अब गैस को बंद कर देंगे। इस बाउल वाले घोल में डाल देंगे बस आधा टीस्पून चीनी। इससे हमारे आलू साबूदाने के पापड़ हल्के से मीठे बनकर तैयार होंगे, जिनका स्वाद बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। और अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है। अब हमारे दोनों ही पापड़ के घोल बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, पापड़ बनाने के लिए यहाँ धूप में मैंने बिछा ली है एक प्लास्टिक शीट और इस पर एक चम्मच से मीडियम साइज़ के पापड़ बनाएँगे। इसके लिए एक चम्मच भर के घोल लेंगे और इसे इस तरह से प्लास्टिक शीट पर फैलाएँगे। घोल से छोटे-छोटे पापड़ बना लेंगे। मीठे पापड़ को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इन पर स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा-थोड़ा ज़ीरा। चम्मच के पीछे की साइड से इन्हें हल्का सा प्रेस करके चिपका देंगे। चाहे तो ज़ीरा को चीनी डालते वक्त भी बैटर में डाल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा गर्म बैटर होने से जीरा डालने पर अपना कलर छोड़ने लगता है और फिर पापड़ सफ़ेद नहीं बनते हैं। इस तरह से जीरा को बाद में स्प्रिंकल कर सकते हैं। और इसी तरह से चटनी वाले पापड़ के घोल से भी छोटे-छोटे पापड़ बनाकर फैला लेंगे। तो एक ही बार में हम यहाँ दो अलग-अलग फ्लेवर के पापड़ बनाकर तैयार कर रहे हैं, जो फैमिली में बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आएँगे। आप इन्हें ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर अच्छे से सुखाकर पूरे एक साल के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं इन्हें पूरे दिन धूप में सुखाऊंगी। आप चाहे तो फ़ैन की हवा में भी इन्हें सुखा सकते हैं और बाद में दो से तीन घंटे धूप में रख सकते हैं, ताकि इनमें बिल्कुल भी नमी ना रहे और ये ख़राब ना हो। और जब ऊपर की साइड सूख जाए तो इनकी साइड को पलटकर नीचे की साइड को भी अच्छे से सुखा लेंगे। एक दिन धूप में सुखा लेने के बाद फ्रेंड्स देखिए पापड़ हमारे फ्राई करने के लिए तैयार हैं। दोनों ही तरह के पापड़ ज़रूरत के हिसाब से फ्राई कर लेंगे और बचे हुए पापड़ को एक प्लास्टिक में रखकर डिब्बे में स्टोर कर लेंगे। तलने पर ये पापड़ साइज़ में काफ़ी बड़े हो जाते हैं, तो आप इन्हें टुकड़ों में तोड़कर भी फ्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इन टेस्टी और क्रिस्पी आलू साबूदाने के पापड़ को मेरी इस रेसिपी से बनाइए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस आप तक पहुंच पाए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching this video.